देखिए कल बैंक निफ्टी का एक्सपायरी है, कल bank Nifty gap up gap down या फिर फ्लैट खुलेगी। कल बैंक निफ्टी के अंदर कैसा मूव रह सकता है जानने के लिए वीडियो में एंड तक बने रहें। तो देखिए बैंक निफ्टी का चार्ट देखने से पहले हम यहाँ पर थोड़ा सा मिड निफ्टी देखेंगे, आखिर हमने कल के दिन क्या प्रेडिक्शन किया था। देखिए मैंने यहाँ पर आप लोगों को बताया था जो यहाँ पर हम लॉन्ग जाएंगे वो जाएंगे 9220 के ऊपर, हम यहाँ पर क्या जाएंगे, लॉन्ग जाएंगे, यानी कि कॉल बाय करेंगे। ठीक है, यहाँ पर हम पुट कब बाय करेंगे, पुट बाय करेंगे 9120 के नीचे हम यहाँ पर क्या करेंगे, पुट बाय करेंगे। ठीक है, अगर आप लोगों ने कल वाला एनालिसिस का वीडियो नहीं देखा है ना तो जा कर के देख सकते हो। देखो भैया यहाँ पर कोई भी हवा हवाई के अंदर बातचीत नहीं होता है, जब तक लॉजिक नहीं होता है तब तक मैं तुम लोगों को यहाँ पर बिल्कुल भी कुछ नहीं कहता हूँ। मैंने यहाँ पर आप लोगों को कल के दिन साफ-साफ कह दिया था, अगर कल के दिन मिड कैप निफ्टी इस जोन के अंदर कामकाज करती है ना तो आप लोगों को यहाँ पर कॉल और पुट बिल्कुल भी बाय नहीं करना है, नहीं तो आप लोग यहाँ पर क्या रह सकते हो, ट्रैप के अंदर रह सकते हो। देख सकते हो यहाँ पर आज के दिन क्या हुआ है, देख सकते हो। खुला चैलेंज कर देता हूं मैं आप लोगों को, आप लोग जिसका मर्जी जा कर के एनालिसिस की वीडियो देख लेना, लेकिन मेरा भी एनालिसिस का वीडियो देख लेना प्रीवियस दस दिन का, यानी कि पिछले दस दिन का वीडियो जा कर के देख लेना। उसके अंदर जो मैंने बताया, जो कंडीशन बताया, उसके अंदर फुलफिल हुआ है कि नहीं हुआ है। ठीक है, तो आप लोग जरूर जा कर के देख लेना। अब चलिए बिना देरी करते हुए हम कल बैंक निफ्टी के अंदर कैसा कामकाज रह सकती है देख सकते हैं। हम यहाँ पर हीरो टू जीरो भी देखेंगे कब हमारा हीरो टू जीरो सेटअप बनेगा। तो चलिए बिना देरी करते हुए हम चलते हैं बैंक निफ्टी के चार्ट पर। देखो भैया यहाँ पर बिल्कुल ध्यान से देखना, देखना हो तो देख लेना, नहीं देखना हो तो जा सकते हो। ठीक है, वैसे भी तुम्हारे जैसे लोगों की यहाँ पर कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि तुम लोग यहाँ पर क्या करने आते हो, टाइम पास करने आते हो, है ना। आप लोगों में से है ऐसे, देखिए गिन चुन के बंदे ऐसे होते हैं, जैसे कि हंड्रेड परसेंट में से यहाँ पर टेन परसेंट लोग होते हैं जो अपने आप को बहुत ही ज़्यादा दिमागी समझते हैं, लेकिन वहाँ पर क्या होता है, मार्केट के अंदर जीरो हो जाते हैं। क्यों? उनका मानना यहाँ पर ये होता है, यहाँ पर कॉल बाय कर लो, यहाँ पर पुट बाय कर लो, ठीक है, लेकिन होता जाता कुछ है नहीं। ठीक है, ये तो मैं चैलेंज दे करके कहता हूँ। ठीक है, ये मेरा दस साल का एक्सपीरियंस है, ठीक है ना। अब चलो देख लेते हैं। देखो अभी जो बैंक निफ्टी के अंदर जो इम्पोर्टेंट लेवल है, मार्क कर लेना, ध्यान से सुन लेना, सुनना हो तो सुनना, नहीं सुनना हो तो जा सकते हो, अभी वीडियो को बंद कर और जा। देखो अभी जो बैंक निफ्टी के अंदर इम्पोर्टेंट लेवल है, बिल्कुल ध्यान से समझ लेना, ठीक है, जो कि लेवल है चौवालीस हजार पाँच सौ नब्बे का। क्या है? चौवालीस हजार पाँच सौ नब्बे का। मान लो यहाँ पर अगर कल के दिन बैंक निफ्टी इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग ले लेती है तो ऐसे कंडीशन में यहाँ पर क्या करना होगा, यहाँ पर करना होगा, क्या करना होगा, वेट करना होगा। जब इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग लेगी तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ क्या लेना है, रिट्रेसमेंट पर ही एंट्री लेना है, नहीं तो यहाँ पर ट्रैप के अंदर फंस सकते हो। जब इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग लेगी और दोबारा जब इसको रिटेस्ट करने आएगी, क्या करने आएगी, दोबारा जब इस लेवल पर यहाँ पर सांस लेने आएगी, पानी पीने आएगी, तब आप लोग यहाँ पर सेफली कॉल बाय कर सकते हैं और यहाँ तक टारगेट के लिए जा सकते हैं, जो कि हमारा अगला रजिस्टेंस होगा चौवालीस हजार छः सौ सत्तर का। यहाँ पर आप लोग अपना प्रॉफिट को बुक कर सकते हैं या तो फिर अपना चढ़ावा को यहाँ पर चढ़ा सकते हैं, ये आप लोगों की मर्जी है। भैया भैया मेरे सुन ले, यहाँ पे देख ले ध्यान से, ठीक है, तेरे जैसों की यहाँ पर कोई भी जरूरत नहीं है, ठीक है। अब मान लो अगर कल के दिन बैंक निफ्टी यहाँ पर फ्लैट खुल जाती है, तब यहाँ पर क्या करना होगा, यहाँ पर करना होगा सिर्फ और सिर्फ वेट। जब यहाँ पर फ्लैट खुलेगी ना तो लेवल समझ ले, अरे समझ ले, समझ ले, जब यहाँ पर फ्लैट खुलेगी और इस लेवल को यहाँ पर फ्लैट खुलने के बाद जब ब्रेकआउट कर देगी, जो कि लेवल है चवालीस हजार पाँच सौ चालीस का, तब आप लोग यहाँ पर सेफली कॉल बाय कर सकते हैं और यहाँ तक टारगेट के लिए जा सकते हैं। अब जो बैंक निफ्टी के अंदर इम्पोर्टेंट सपोर्ट है वो है ये वाला लेवल, जो कि लेवल निकल के आ रही है चवालीस हजार दो सौ तीस का। मान लीजिए अगर कल के दिन बैंक निफ्टी यहाँ पर क्या हो जाती है, फ्लैट ओपनिंग ले लेती है, तो ऐसे कंडीशन में यहाँ पर आप लोगों को क्या करना है, वेट करना है। जब यहाँ पर फ्लैट ओपनिंग लेगी और इस लेवल को यहाँ पर ब्रेक डाउन करेगी, जो कि लेवल है चौवालीस हजार दो सौ तीस का, तब आप लोग यहाँ पर सेफली पुट बाय कर सकते हैं और यहाँ तक टारगेट के लिए जा सकते हैं, जो कि हमारा अगला सपोर्ट होगा चवालीस हजार एक सौ बीस का। यहाँ पर आप लोग अपना प्रॉफिट को बुक कर सकते हैं या तो फिर अपना एसएल को ट्रेल कर सकते हैं। अब मान लीजिए अगर कल के दिन बैंक निफ्टी इस लेवल के नीचे गैप डाउन खुल जाती है, जो कि लेवल है चवालीस हजार दो सौ तीस का, अगर इसके नीचे गैप डाउन खुल जाती है तो ऐसे कंडीशन में यहाँ पर क्या करना होगा, यहाँ पर करना होगा भैया वेट। यहाँ पर बिल्कुल भी इमीडिएट पुट नहीं बाय करना है, नहीं तो यहाँ पर आप लोगों का चढ़ावा चढ़ सकता है। यहाँ पर एंट्री कैसे लेना है, गैप डाउन खुलने के बाद जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आती है और बियरिश कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे देती है आप लोगों को अच्छे से बड़े-बड़े अक्षरों में, तब आप लोग यहाँ पर सेफली पुट बाय कर सकते हैं और यहाँ तक टारगेट के लिए जा सकते हैं। यहाँ पर आप लोग अपना प्रॉफिट को बुक कर सकते हैं या तो फिर अपना चढ़ावा को यहाँ पर अच्छे से चढ़ा सकते हैं। अब चलिए बात कर लेते हैं हीरो टू जीरो कॉल का। तो देख भैया यहाँ पर सुन ले मैं क्या कह रहा हूँ। अगर आप लोगों को साढ़े बारह बजे से लेकर के ढाई बजे के बीच में चवालीस हजार छः सौ के लेवल पर मिलती है बैंक निफ्टी, और जिसकी प्रीमियम ओनली पैंतीस से लेकर के पैंतालीस रुपये तक की होगी, क्या होगी, थर्टी फाइव रुपीज़ से लेकर के फोर्टी फाइव रुपीज़ तक की होगी, वहाँ पर तुम लोग कॉल और पुट दोनों बाई कर सकते हो। या फिर साढ़े बारह बजे से लेकर के ढाई बजे के बीच में चौवालीस हजार दो सौ के लेवल पर मिलती है बैंक निफ्टी, और जिसकी प्रीमियम यानी कि रुपया पैंतीस से लेकर के पैंतालीस रुपये तक की होगी, वहां पर तुम लोग कॉल और पुट दोनों बाई कर सकते हो। तो आशा करता हूं बैंक निफ्टी की सारे लेवल तुम लोगों को दिमाग में घुस गई होगी। तो तुम लोग अपने चार्ट के ऊपर ये सारे लेवल अच्छे से मार्क कर लेना, ताकि कल एक्सपायरी के दिन तुम लोगों को कामकाज आ सकती है। तो फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।